ओम शांति। आज 3 अप्रैल 2021 है और Aaj ki murli से बाबा का Vardan है, एक बाप में सारे संसार का अनुभव करने वाले बेहद के वैरागी भव। राग का मतलब होता है अटैचमेंट, आसक्ति, अफिनिटी। और जहाँ राग होता है वहाँ द्वेष भी होता ही है। बाबा ने हमें वैरागी बनाया है, बेहद का वैरागी बनाया है। यानी इस दुनिया में रहते हुए, पुरानी दुनिया में शरीर से हम रहते हैं, लेकिन बुद्धि से हम इसका संन्यास करते हैं। बुद्धि से हम काम, क्रोध, लोभ, मोह, अभिमान का संन्यास करते हैं, वैराग करते हैं। और उसकी सरल विधि है कि जब हम बाबा को अपना संसार बना लेते हैं, यानी बाबा से मेरे सारे संबंध हैं और सारी प्राप्तियां मुझे बाबा से ही अनुभव हो रही हैं। जब इस अनुभव में हम सारा दिन रहते हैं तो स्वतः ही मेरा बुद्धि रूपी पाँव पुरानी दुनिया की तरफ जा ही नहीं सकता। साथ ही साथ बाबा ने हमें ये याद दिलाया है कि बच्चों, जो मेरा ख़जाना है, जो मेरी संपत्ति है, वो तुम्हारी भी संपत्ति है, तुम भी उसके अधिकारी हो। तो जब हम इसको अपनी स्मृति में लाते हैं कि जो बाबा का है वो मेरा है, बाबा भी मेरा है, तो नेचुरली हम बेहद के वैरागी बन जाते हैं। तो आज हम सारा दिन चेक करें कि मेरी बुद्धि कहाँ कहाँ जाती है, क्या मुझे कुछ रिस्पेक्ट की आवश्यकता है, क्या हम स्नेह ढूंढ रहे हैं, क्या हम खुशी ढूंढ रहे हैं, और किससे ढूंढ रहे हैं, किसी व्यक्ति से ढूंढ रहे हैं, किसी वस्तु से ढूंढ रहे हैं, किस प्रकार से हम अपने आप को प्राप्तियों से संपन्न बनाने का प्रयास कर रहे हैं। क्या वो भौतिक प्राप्तियां हैं, सांसारिक प्राप्तियां हैं, या अविनाशी ईश्वरीय खजाने हैं।
जब हम सारा दिन इस पर अटेंशन रखते हैं और हर घंटे पर अपनी चेकिंग करते हैं तो हम पाएंगे कि हम धीरे धीरे बाबा के और करीब आते जाते हैं और सचमुच जो बाबा की प्रॉपर्टी है, जो बाबा हमसे चाहते हैं कि बेहद के वैरागी बनो, एक बाबा को अपना संसार मान के चलो, उस चीज़ को हम आसानी से साकार कर सकते हैं। ओम शांति।